Hello everyone, welcome to Shukla study circle. Friends, आज हम previous year question paper CTET 2021 paper two में आए हुए सीडीपी के 30 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। किस टाइप से आपका क्वेश्चन पेपर आता है, कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, उनके आंसर्स क्या होंगे, ये जानेंगे। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, बाल्यावस्था की अवधि में विकास। ऑप्शन फर्स्ट, धीमी गति से होता है एवं उसे मापा नहीं जा सकता। ऑप्शन टू, बहुस्तरीय और मिश्रित होता है। ऑप्शन थ्री में केवल परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं। ऑप्शन फोर, अनियमित और असंबद्ध होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट की अगर हम बात करें तो इसमें कहा गया है कि उसे मापा नहीं जा सकता, बल्कि जो विकास होता है, जो डेवलपमेंट है हमारा, वो क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों होता है। तो ये ऑप्शन जो होगा हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री में में केवल परिमाणात्मक परिवर्तन होते हैं, इसकी बात कर रहा है, तो ये ऑप्शन जो है वो वृद्धि को दर्शाता है, इसलिए ये क्वेश्चन आंसर भी हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर है कि अनियमित होता है, बल्कि डेवलपमेंट जो है वो नियमित होता है, क्योंकि कोई भी बा, बालक जो होता है वो चलना भी एक ऑर्डर में सीखता है, पहले घुटनों के बल, फिर धीरे धीरे क्या होता है कि वो चलना स्टार्ट कर देता है। इसलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, बहुस्तरीय और मिश्रित होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, निकटस्थ विकास का क्षेत्र क्या है। इसमें जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की बात की जा रही है, जिसमें कि क्या है कि अब जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के बारे में जो है वो वाइगोत्स्की ने बताया है कि ऐसा क्षेत्र जहां पर बालक को किसी समस्या को हल करने में उसको स्कैफोल्डिंग दी जाती है, किसी व्यक्ति द्वारा उसको सहायता प्रदान की जाती है। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें हेल्प की बात आपके ऑप्शन नंबर फर्स्ट में की जा रही है, तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बच्चों के वर्तमान स्तर पर स्वतंत्र प्रदर्शन और वयस्क व अधिक कौशल वाले समकक्षों की सहायता से बच्चे द्वारा उपार्जित किए जाने वाले प्रदर्शन के मध्य का क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलते हैं। जीन प्याजे के अनुसार बच्चे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, जीन प्याजे ने जो अपनी थ्योरी दी है उसमें बालक के विकास की फोर स्टेजेस बताई हैं, जिसमें अमूर्त संक्रियात्मक चौथी अवस्था है। ऑप्शन फर्स्ट में जो बात की जा रही है, अगर हम ऑप्शन फर्स्ट की बात की करते हैं तो यहाँ पर तर्क और चिंतन की बात की जा रही है, जो कि उनकी जो फोर्थ स्टेज है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था से संबंधित है। सेकंड अगर ऑप्शन की बात करें तो ये केंद्रीकरण और अनुत्क्रमणीय सोच से आबद्ध है। केंद्रीकरण और अनुत्क्रमणीय जो सोच है उससे आबद्ध है। ये जो ऑप्शन है वो हमारा जो होगा वो सेकंड प्याजे की सेकंड अवस्था में है। अगर संरक्षण की बात करें तो संरक्षण, वर्गीकरण व श्रेणीबद्धता करने में सक्षम नहीं है, तो ये जो है वो थर्ड स्टेज है प्याजे के अकॉर्डिंग।
और जो फोर्थ ऑप्शन है हमारा प्रतीकात्मक और सांकेतिक खेलों में भाग लेना प्रारंभ करते हैं। ये प्रतीकात्मक और सांकेतिक खेल ये हमारा फर्स्ट और सेकंड जो दोनों में ओवरलैप कर रहा है, जो उनकी द्वारा जो दी गई फोर स्टेजेस हैं उनमें फर्स्ट और सेकंड में, इसलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, परिकल्पित निगमनात्मक तर्क और प्रतिज्ञप्ति चिंतन करने में समर्थ है। क्वेश्चन नंबर फोर पर चलते हैं। लॉरेंस कोलबर्ग की नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था में है जब वह विश्वास करता है कि वर्तमान सामाजिक प्रणाली को सक्रियतापूर्वक बनाए रखने से धनात्मक मानवीय संबंध और सामाजिक वर्ग सुरक्षित रहता है। इस क्वेश्चन में बात की जा रही है कि नैतिक विकास की वह अवस्था जहां पर लोगों का मानना क्या है कि जो वर्तमान सामाजिक प्रणाली है उसको आप बनाए रखिए, क्योंकि अगर आप इसको बनाए रखेंगे तो समाज में आपको एक प्रकार की सुरक्षा महसूस होगी। तो यहाँ पर कोलबर्ग के सिद्धांत की जो चौथी वाली स्टेज है, उनकी जो चौथी स्टेज है, फोर्थ स्टेज, और अगर हम बात करें लेवल कौन से बात, लेवल की बात करें तो लेवल जो होगा हमारा वो सेकंड होगा, लेवल सेकंड होगा, फोर्थ स्टेज और लेवल सेकंड। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास। क्वेश्चन फाइव पर चलते हैं। हार्वर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बुद्धि के प्रकार और अंत स्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही है। एक तरफ आपको बुद्धि का प्रकार दिए गए हैं और दूसरी तरफ आपको अंत स्थिति अनुपालन संभावना। यहाँ पर पूछा गया है कि गार्डनर के सिद्धांत के अनुसार कौन सा जोड़ा सही मैच करेगा। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वह होगा option number four. Option number four हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, शारीरिक गति संवेदनता खिलाड़ी, क्योंकि यहाँ पर फिजिकल वर्क जो कि खिलाड़ी से संबंधित है ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलते हैं। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार, अब इसमें वाइगोत्स्की के सिद्धांत के बारे में सही स्टेटमेंट क्या है यह पूछा गया है। वाइगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जो कि सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है वो दिया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा फर्स्ट है उस पर चलते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट कहता है कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका है, यह बात तो सही है। ऑप्शन नंबर टू पर चलते हैं, बच्चे भाषा अधिग्रहण यंत्र द्वारा भाषा सीखते हैं। अब ऑप्शन नंबर जो टू है उसमें कहा गया है लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, इसकी बात तो चोमास्की ने अपने प्रिंसिपल में बताई है, तो ये हमारा जो आंसर है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। सेकंड ऑप्शन आपका गलत हो गया। ऑप्शन नंबर थ्री, बच्चों का संज्ञानात्मक विकास चरणों में होता है। अब इसके बारे में तो प्याजे ने अपने सिद्धांत में बताया है, तो ये भी हमारा गलत ऑप्शन हो जाएगा। स्कीमा, स्कीमा वर्ड्स पढ़ के ही आपको पता चल रहा होगा कि ये प्याजे ने बताया है, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है कि वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है उसके अकॉर्डिंग पूछा जा रहा है। तो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक जो महत्वपूर्ण भूमिका बताई है वो हमारे वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बताई गई है। तो हमारा ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की पर चलते हैं। एक प्रगतिशील कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान अधिगमकर्ताओं का मूल्यांकन। अब इसमें कहा जा रहा है कि ऑप्शन नंबर अगर पहले तो हम ऑप्शन पढ़ लेते हैं इसके। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है बच्चों के अधिगम में सहायक नहीं है। ऑप्शन फर्स्ट बच्चों के अधिगम में सहायक नहीं है, यह गलत होगा, क्योंकि एक प्रगतिशील कक्षा वही है जहां टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंतर्गत बालकों का जो समय समय पर मूल्यांकन करते रहना चाहिए, जिससे कि हम विद्यार्थियों की जो कमजोरियां होती हैं उनका पता लगाकर उनका निदान कर सकें और स्टूडेंट्स या जो अधिगम करता है किसी भी कार्य को बेहतर ढंग से सीख सके। ठीक है, तो हमारा ये जो ऑप्शन है वो तो हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड कह रहा है कि बच्चों की अधिगम प्रक्रिया में रुकावट उत्पन्न करता है, ये भी वही बात कर रहा है, ठीक है, कि रुकावट उत्पन्न करता है, यह भी हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर थ्री आपका बता रहा है कि अभिभावकों को प्रतिपुष्टि देने प्रतिपुष्टि देने के प्रयोजन से बेहद सफल और कम सफल व असफल विद्यार्थियों को पहचानने में सहायक होता है। यहाँ पर जो है वो बात की जा रही है असफल विद्यार्थियों की, तो ये हमारा ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर जो फोर है वो है बेहद महत्वपूर्ण, क्योंकि यह बच्चों की समझ की जानकारी देता है और अध्यापिका को अपने शिक्षा शास्त्र पर विचारने में सहायक होता है। ये बिल्कुल ही पॉजिटिव बात कर रहा है, तो ये हमारा जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आपका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर एट्थ की बात करते हैं। कक्षा में सभी लिंगों में जेंडर रूढ़िवादिता को कम करने और विकास के विस्तार की संभावनाओं को बढ़ाने के लिए प्रभावशाली पद्धति कौन सी है? ऑप्शन फर्स्ट, लिंगों के जैविक अंतरों की उपेक्षा करना। अब देखिए क्वेश्चन को अगर हम डिस्क्राइब करें तो ये पूछा जा रहा है, सबसे पहले तो क्वेश्चन समझिए कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एक अच्छी क्लासरूम स्ट्रेटजी आपकी कौन सी होगी अगर हम क्लास में जेंडर जो रूढ़िवादिता है उसको कम करना चाहते हैं तो। तो ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है, ये ऑप्शन हमारा कह रहा है कि लिंगों के जैविक अंतरों की उपेक्षा करना और उन्हें अस्वीकार करना, उनको मतलब नेग्लेक्ट कर देना, नहीं मानना, ठीक है, इग्नोर करना। तो हमारा ये जो ऑप्शन है वो तो हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि जो जैविक अंतर होते हैं उन्हें तो हमें एक्सेप्ट करना ही है। अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि समाज में जो चित्रित लिंग भूमिकाओं को प्रबल करना। अब चित्रित जो लिंग भूमिकाएं हैं वो क्या कर रही हैं, तो आप अगर ऐसा करोगे तो क्या होगा, जो जेंडर रूढ़िवादिता है उसको आप एक तरह से बढ़ावा दोगे, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, दोनों ही ऑप्शन हमारे गलत हो जाएंगे। एक ही लिंग के योग्यता समूह बनाना। अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि जेंडर स्टीरियोटाइप को बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि अगर आप उनको ग्रुप्स में डिवाइड कर रहे हो तो ये जेंडर स्टीरियोटाइप को बढ़ावा देना हो गया, ये भी हमारा गलत हो गया। ऑप्शन नंबर फोर पढ़ लेते हैं कि वो क्या कह रहा है, क्रियाकलाप के लिए मिश्रित लिंग समूह बनाना और विचार विमर्श को प्रोत्साहित करना। ये बात बिल्कुल ही सही है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं यह क्या होगी, एक अच्छी स्ट्रेटेजी होगी जेंडर स्टीरियोटाइप को कम करने के लिए, ठीक है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। अध्यापकों को कक्षा में बहुभाषीयता को समझना चाहिए।
तो देखिए, तो इस क्वेश्चन में तो कोई समझने वाली बात नहीं है, क्योंकि हमेशा बताया जाता है कि किसी भी क्लास में मल्टीलिंगुअलिज्म जो है वो एक रिसोर्स के रूप में काम करता है। तो हमारा जो सही ऑप्शन होगा या सही आंसर जो होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्योंकि रिसोर्स की बात देखिए एक एसेट्स के और एक रिसोर्स के रूप में मल्टीलिंगुअलिज्म जो है वो किसी भी क्लासरूम में हमारे लिए काम करता है। तो हमारा सही आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ पर। बाल केंद्रित कक्षा वह है जिसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट अध्यापक केवल पाठ्य पुस्तक को ज्ञान के स्रोत के लिए उपयोग करता है। केवल पाठ्य पुस्तक को ज्ञान के स्रोत के रूप में चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम की बात की जा रही है, तो ये ऑप्शन जो है हमारा गलत हो जाएगा। अब ऑप्शन नंबर टू पर चलते हैं। अध्यापक बच्चों को उनकी क्षमता के आधार पर वर्गीकृत करता है। यहाँ पर तो आप उनको डिवाइड कर दे रहे हो ग्रुप्स में, तो ये भी गलत हो जाएगा। बच्चों के व्यवहार को निर्देशित करने के लिए अध्यापक पुरस्कार और दंड का प्रयोग करता है, ये भी निगेटिव साउंड दे रहा है कि हाँ निगेटिव है, है ये आंसर आपका। अध्यापक लचीला है और प्रत्येक बच्चे की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करता है। यह जो होगा हमारा बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि अध्यापक जो है वो लचीला है और जो प्रत्येक बच्चे की जो व्यक्तिगत आवश्यकताएं हैं उनको पूरा करता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? अब देखिए इस क्वेश्चन में कल्चरल टूल्स की बात की जा रही है। इलेवन क्वेश्चन का हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, लेव वाइगोत्स्की। अब वो क्यों होगा यह समझिए। इसमें कहा जा रहा है कि वाइगोत्स्की ने जो हमारा जो संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत दिया उसे सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वाइगोत्स्की ने ही विकास के सिद्धांत में सोशल एंड कल्चरल दोनों को इंपॉर्टेंट माना है। तो जहाँ पर सांस्कृतिक पहलू की बात होगी तो वहाँ पर जो हमारा आंसर होगा वो होगा वाइगोत्स्की। क्वेश्चन नंबर इलेवन ट्वेल्व पर चलते हैं। आंशिक दृष्टि वाले विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम सामग्री उपयुक्त नहीं है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा जा रहा है कि अगर आंशिक रूप से किसी विद्यार्थी को दिख नहीं रहा हो तो इनमें से कौन सा जो लर्निंग मटेरियल है वो उसके लिए सही नहीं है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा option fourth, small print worksheet, जो बिल्कुल छोटी होंगी वही आंशिक दृष्टि वाले छात्रों के लिए उपयुक्त नहीं होंगी। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर चलते हैं। समावेशी शिक्षा के पीछे अंतर्हित विचार है, यानी कि जो इंक्लूसिव एजुकेशन है उसके लिए आपकी मेन विचारधारा क्या है? ऑप्शन फर्स्ट है बच्चों को उनकी योग्यता के आधार पर पृथक करना। इंक्लूसिव एजुकेशन जो है वो कभी भी योग्यता के आधार पर बांटने की बात नहीं करता, तो यह ऑप्शन जो है वो हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद सेकंड ऑप्शन है, यहाँ लेबलिंग की बात की जा रही है, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि जहाँ पर भी लेबलिंग की या सीमाओं की पहचान की बात करने की बात करी जा रही है क्षमताओं के आधार पर, तो वो भी हमारा गलत हो जाएगा। थर्ड है, अलग अलग अक्षमताओं वाले बच्चों के लिए विशिष्ट शैक्षिक संस्थानों का प्रावधान करना, यह भी गलत हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि इंक्लूसिव एजुकेशन जो है वो सभी के लिए समान शिक्षा की बात करता है, तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, दार्शनिकता की सभी बच्चों को नियमित विद्यालय में समान शिक्षा पाने का अधिकार है। यहाँ समान शिक्षा की बात की जा रही है तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यही हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रतिभाशाली और सृजनात्मक बच्चों की आवश्यकताओं को किस प्रकार संबोधित किया जा सकता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, चुनौतीपूर्ण कार्य और नीरसता दूर करने के लिए क्रियाकलाप देकर। इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, क्योंकि यदि बच्चा प्रतिभाशाली है, क्रिएटिव है, तो जरूरी है कि आप बच्चे को चैलेंजिंग टास्क दें, कुछ नया करने को दें जिससे कि वह उसे अच्छा लगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर चलते हैं। पठन वैफल्य बच्चों की पहचान किस प्रकार की जा सकती है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में डिसलेक्सिया के बारे में पूछा जा रहा है, तो डिसलेक्सिया वाले बच्चों की पहचान हम उनके पढ़ने और लिखने की जो कौशलता है उसके विश्लेषण से कर सकते हैं। हमारा सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, उनके पढ़ने और लिखने की कौशलता के विश्लेषण से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, प्रतिकूल परिस्थितियों और वंचित पृष्ठभूमि वाले अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है? जहां पर नॉट वाला क्वेश्चन आ जाता है वहां पर आपको बहुत समझकर क्वेश्चन का आंसर देना होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा जा रहा है कि यदि प्रतिकूल परिस्थितियां हैं तो कौन सी जो स्ट्रेटजी है वो आपके लिए नहीं होगी। तो देखिए ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है, ऑप्शन फर्स्ट कह रहा है कि छात्रों से बातचीत करना और उनकी नीड्स को समझना, यह बात तो बिल्कुल सही है। ऑप्शन टू में लीडर से लर्नर से लर्नर के ट्यूशन पढ़ने की बात कही जा रही है जिससे टीचर का काम जो है वो कम हो जाए, तो यह बात भी गलत हो जाएगी। अब हमारा आंसर यहीं पर मिल गया क्योंकि हमें देखना था कि इफेक्टिव जो नहीं होगा, तो क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है उसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, अधिगमकर्ताओं को विद्यालय के बाहर ट्यूशन पढ़ने के लिए कहना जिससे कि अध्यापक को उन पर अधिक ध्यान ना देना पड़े। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, बच्चों के अधिगम में शारीरिक स्वास्थ्य और सांवेगिक अवस्था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पूछ रहा है कि बच्चे अगर कुछ भी सीख रहे हैं तो उसमें उनकी जो फिजिकल और जो इमोशनल हेल्थ है वो क्या है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू की एक महत्वपूर्ण भूमिका है।
यह हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 पर चलते हैं। कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए अध्यापिका को, तो कक्षा में जो अर्थपूर्ण अधिगम है उसको प्रोत्साहित करने के लिए एक टीचर को क्या करना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट है, विद्यार्थियों की सहायता करनी चाहिए कि वे मनोभावों और अभिप्रेरणाओं को सुव्यवस्थित कर पाएँ। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। उसके बाद है सेकंड ऑप्शन, विद्यार्थियों को उनके प्रदर्शन के आधार पर वर्गीकृत और नामांकित करके उनके योग्यता आधारित समूह बनाने चाहिए। ऑप्शन नंबर जो टू है वो लेवलिंग और कैटेगरी डिवाइड करने की बात कर रहा है, जो कि हम नहीं करेंगे, ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन है विद्यार्थियों में संवाद और परिचर्चा को प्रोत्साहित करना, ये बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन फोर्थ है कक्षा में विविधता की उपेक्षा करके शिक्षण की मानक विधि को अपनाना चाहिए। तो यहाँ पर विविधता जो है, जो कक्षा में जो विविधता है उसकी उपेक्षा की बात की जा रही है, तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जिसमें कि फर्स्ट और जो थर्ड पॉइंट है वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 19 पर चलते हैं। अधिगम एक प्रक्रिया है, तो क्वेश्चन नंबर 19 में है कि लर्निंग क्या है, तो हमेशा बताया जाता है कि लर्निंग एक एक्टिव प्रोसेस है, तो हम इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा फर्स्ट वाला, जिसमें कि कहा गया है कि जो लर्निंग है वो कॉम्प्लेक्स भी है और सक्रिय भी है। क्वेश्चन नंबर 20 है, अपनी कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषाई विविधता को, इन सभी पहलुओं को समझना चाहिए। टालना, उपेक्षित करना, अनदेखा करना, जो ऑप्शन में आपको दे रखे हैं ये बिल्कुल ही गलत हो जाएंगे। तो जो ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अब एक बार हम फिर से पढ़ के देख लेते हैं कि अपनी कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषाई विविधता को समझना चाहिए। ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा गया है कि कक्षा में प्रभावशाली अधिगम यानी कि इफेक्टिव लर्निंग के लिए किस तरह का एनवायरनमेंट होना चाहिए और किस तरह का नहीं होना चाहिए। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सहयोगिक प्रतिस्पर्धी। ये हमारा सही ऑप्शन होगा। अब देखिए कि जो आंसर है वह पढ़ने पर इस स्टेटमेंट में सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो हम पढ़ते हैं, कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए सहयोगिक वातावरण की रचना करनी चाहिए, बिल्कुल सही है, बजाय कि प्रतिस्पर्धिक वातावरण के। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर हो जाएगा option number first. Question number 22 पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विद्यार्थियों को अधिगम के लिए अभिप्रेरित करने के लिए प्रभावशाली पद्धति है। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनमें से वह कौन सा एग्जाम्पल है जो कि किसी भी स्टूडेंट को लर्निंग में मोटिवेट करने के लिए एक इफेक्टिव स्ट्रेटजी है। क्वेश्चन नंबर 22 का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पाड़ उपलब्ध कराना, विशेषकर जब विद्यार्थी कोई नया कौशल सीख रहा हो। अगर हम बच्चे को क्या करते हैं, कोई भी बच्चा नया नई चीज़ सीख रहा है तो आप उसे स्कैफोल्डिंग देंगे, तो यह जो बच्चे को एक तरह से मोटिवेशन का काम करेगी, स्कैफोल्डिंग जो है वो मोटिवेशन का काम करेगा। और अगर हम बात करें अदर ऑप्शंस की, कि सेकंड ऑप्शन हमारा कह रहा है कि लर्निंग पर ध्यान ना देकर सिर्फ काम पर फोकस करना, ये हमारा गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन कह रहा है वे कार्य देना जो कि बहुत सरल हो, सिर्फ ईजी वर्क देना, इससे बच्चे को क्या होगा, काम करने में इंटरेस्ट नहीं आएगा, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है हमारा कि प्रतियोगिताओं के लिए बहुत से अवसर देना, अवसर उपलब्ध कराना, ऑप्शन नंबर फोर्थ कह रहा है। तो सिर्फ बच्चे को कंपटीशन के लिए अपॉर्चुनिटी दे देना यह कुछ हद तक तो सही है, पर पूरी तरह से अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है, जो, जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट कह रहा है वो ज़्यादा सही है बजाय कि फोर्थ वाले के। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा, ट्वेंटी थ्री में कहा गया है बच्चों के चिंतन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। अब इस क्वेश्चन में क्या बात की जा रही है, नहीं की बात की जा रही है, तो बहुत समझ सोच समझ कर हमें आंसर देना है, क्योंकि इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो CTET इसलिए देता है ताकि कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट करने के लिए। तो अब हम ऑप्शन नंबर फर्स्ट पढ़ लेते हैं कि बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे बारे में स्वयं अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। बिल्कुल सही बात है कि, और प्याजे जो हैं हमारे वो भी इस बात से एग्री करते हैं, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो तो सही कह रहा है। ऑप्शन नंबर टू है बच्चे प्रत्ययों को स्वयं नहीं सोच सकते हैं और अध्यापक की मूल भूमिका उन्हें जानकारी उपलब्ध कराना है। यह गलत होगा कि बच्चे जो हैं, इसमें कहा जा रहा है कि बच्चे स्वयं नहीं सीख सकते हैं, तो ये हमारा गलत बात कह रहा है, ठीक है। और थर्ड ऑप्शन कह रहा है कि बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे में सक्रियतापूर्वक सोचते हैं और उनमें अन्वेषण छानबीन की लालसा होती है। ये भी बिल्कुल सही है कि बच्चों में जो है वो खोजबीन करने की लालसा होती है। ऑप्शन नंबर फोर्थ है बच्चे अपने आसपास की वस्तुओं को जानने के लिए जन्मजात जिज्ञासु होते हैं, यानी कि बच्चों में क्या है, क्यूरियोसिटी होती है। अब हमें जो आंसर है वो नहीं वाला देना है, बाकी के थ्री ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हैं, तो गलत वाला जो होगा यानी कि जो हमने सेकंड ऑप्शन पर रखा था वो हमारा जो है वो इसका आंसर सही हो जाएगा, option number two. Question number twenty four कह रहा है बच्चों का विद्यालय में असफल होना। यह क्वेश्चन बहुत बार CTET में पूछा गया और आंसर जो है वो इसका यही होता है कि यदि विद्यार्थी जो है वो विद्यालय में असफल हो रहा है तो इसका जो पूरा भार है वो विद्यालय का है, विद्यालय ही इसके लिए उत्तरदायी होगा। तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फोर का हमारा जो आंसर होगा वो होगा option number second. Option number second क्या है कि बच्चों का विद्यालय में असफल होना निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकताओं और रुचियों की पूर्ति करने में समर्थ नहीं है। ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, समूह में एक दूसरे को पढ़ाने और सहायता करने से इस क्वेश्चन में पूछा गया जा रहा है कि अध्यापक यदि समूह में बच्चों को पढ़ाता है और शिक्षक और बाकी बच्चे एक दूसरे की मदद कर रहे हैं तो अब ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर पर पहुंच सकते हैं। बिल्कुल सही बात है, तो ये तो सही बात कही जा रही है, ये हमारा सही हो जाएगा। सेकंड में कहा गया ऑप्शन नंबर टू में बच्चों में भ्रांति उत्पन्न हो सकती है, बिल्कुल गलत, भ्रांति उत्पन्न नहीं होगी ऐसा करने पर। ऑप्शन थ्री है बच्चों का ध्यान ध्यान जो है वो भंग हो सकता है, ये भी गलत हो जाएगा, ध्यान भंग भी नहीं होगा। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कि बच्चों में प्रतिस्पर्धात्मक प्रवृत्ति उत्पन्न होती है जो कि अधिगम में विघ्न और रुकावट यानी कि रुकावट पैदा करता है। तो प्रतिस्पर्धात्मक जो प्रवृत्ति वो उत्पन्न होती है पर यह चीज़ जो है वो रुकावट उत्पन्न नहीं करती। प्रतिस्पर्धा जो है वो हम करा रहे हैं अच्छे के लिए, ना कि रुकावट के लिए। तो हमारा जो सही आंसर होगा तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है, ये जो, जो तीन है वो हमारे गलत हो जाएंगे और हमारा जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर पर पहुंच सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, इसमें कहा गया है कि एक कक्षा में अध्यापिका अपनी शिक्षा शास्त्र व आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती है। तो यह तो बहुत अच्छी बात है किसी भी क्लासरूम के लिए कि टीचर जो है वो स्टूडेंट के अकॉर्डिंग अपनी जो टेक्निक्स हैं उसमें चेंजेस कर रहा है। यह एक प्रोग्रेसिव क्लासरूम का उदाहरण होगा। हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर टू प्रोग्रेसिव, यह एक प्रगतिशील कक्षा होगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है विकास के विषय में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में कहा गया है कि विकास के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। कि जो डेवलपमेंट, इसमें पूछा गया है कि जो डेवलपमेंट है उसके संदर्भ में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक जो पहलू हैं या सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि जो कल्चर है उसका इफेक्ट जो है वो बालक के विकास पर पड़ता है। बच्चा जिस सोसाइटी में रहता है वहाँ के कल्चर को भी उसे एक्सेप्ट करना पड़ता है, ठीक है, वो उसको एक्सेप्ट करता है। तो ये तो हमारा बिल्कुल सही बात है, ठीक है, कल्चर वाली। उसके बाद कह रहा है ऑप्शन नंबर टू, संसार में सभी बच्चों का विकास एक ही क्रम में और सुनिश्चित समय से होता है। तो इसमें क्या है कि ऑर्डर में तो होता है, क्रम में होता है, पर सुनिश्चित समय से नहीं, क्योंकि हर बालक के विकास की जो दर है उसमें विभिन्नता पाई जाती है। तो ये हमारा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री है कि विकास जो है वो सुरुचिपूर्ण और सुव्यवस्थित समूह की अवस्थाओं में पूर्व निश्चित अनुवांशिक घटकों के कारण होता है। इसमें केवल अनुवांशिकता की बात कर रहा है, बल्कि इन्वायरमेंट और हेरिडिटी दोनों का ही डेवलपमेंट में रोल यानी कि उसकी भूमिका होती है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा केवल इन्वायरमेंट की वजह से। फोर्थ ऑप्शन है विकास एक सरल और एक दिशीय प्रक्रिया है। फोर्थ ऑप्शन में कहा जा रहा है सिर्फ यूनिडायमेंशनल के लिए कहा जा रहा है, बल्कि जो डेवलपमेंट है वो क्या होता है, एक बहुपक्षीय और मल्टी डायमेंशनल होता है। हमारा सही आंसर जो होगा, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो जाएगा। ये तीनों जो हैं वो हमारे गलत हो जाएंगे और जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, ये हमारा सही ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर चलते हैं। इसमें कहा गया है निम्नलिखित में से मध्य बाल्यावस्था की अवधि का मुख्य प्रमाण चिन्ह कौन सा है? अब देखिए मध्य बाल्यावस्था की जो एज है वो क्या होती है? सेवन टू इलेवन ईयर्स होती है। कितनी होती है? सेवन टू इलेवन ईयर्स, ये मध्य बाल्यावस्था की आपकी एज होती है, ठीक है। तो अब देखिए, यानी कि अगर प्याजे के अकॉर्डिंग देखें तो मूर्त चिंतन अवस्था की बात की जा रही है। ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो है हमारा प्रतीकात्मक खेल का उभरना, यह फर्स्ट और सेकंड स्टेज दोनों में ओवरलैप हो जाएगा, तो ये जो आंसर होगा वो हमारा ये वाला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से मूर्त है, ये सही है, ठीक है, मूर्त अवस्था की बात हो गई। अब थर्ड ऑप्शन है मोटर स्किल्स जो कि फर्स्ट स्टेज, ये भी गलत हो जाएगा, मोटर स्किल्स की बात हो रही है। ऑप्शन नंबर फोर्थ है तर्क और अमूर्त, इसमें इसके बारे में दिया गया, तो ये फोर्थ स्टेज में आ जाएगा। तो ये हमारे तीन जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, ये गलत हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से मूर्त है, ये हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय। तो देखिए इस क्वेश्चन में कोई बताने वाली बात नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जो फैमिली है वह प्राइमरी एजेंसी है और स्कूल जो है वो सेकेंडरी एजेंसी होगा। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें? हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ कि बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय जो है वो द्वितीयक कारक है, ये हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तावित किया है कि बच्चों का चिंतन गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है? तो देखिए इसमें कहा गया है कि प्याजे ने जो थ्योरी दी है उसमें यह बताया है कि उन्होंने बच्चों का जो हर स्टेज पर जो चिंतन का गुण होता है उसमें क्या होता है, बदलता रहता है वो। तो क्वेश्चन नंबर जो थर्टी का हमारा जो आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा जीन प्याजे, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी का सही आंसर होगा। आई होप कि आप सभी को जो हमने थर्टी क्वेश्चंस पर डिस्कशन किया है वह समझ में आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। Thank you so much.